इस प्रोग्राम नूँ वेख रहे अते सुन रहे गैच हिंजाबी दे दानिश्वार दर्शकां अते सूजवान सरोतियां दा एक होड एपीसोड में निगा स्वागत है इस प्रोग्राम दा मकसद इस दा नाम जिवें आप नाल पहले सांजा कर चुके हां निर्पाव निर्वैर इना दो गुणानू आपना निशाना मित्दे होई इनानू आपना अदर्श मित्दे होई इस वल कदम रखना दिगदे टैंदे इस निशाने नू अपने अक्छां तो ओजल नहीं होण देना उस निशाने नू ओले नहीं होण देना दिगदे टैंदे वी कोशिश करनी है असी उस रस्ते दे उत्ते तूर सकीए ताके असी अपनी मंजले मक्सूद अपने निशाने नू प्राप्ट कर सकीए कौमी मसले होर मुद्दे या जिड़े मसाइल सानु दर पेशन ओ कौमी हिद जना दे बारे गल करनी जरूरी है जना दे बारे आम तौर दे उत्ते गल नहीं किती जन्दी साड़ी कोशिश है तिकी नजर पेनी नजर दे नाल असी ओना दे उत्ते डूंगी विचार करिए और बिल बैटके सांजे तौर दे उत्ते ओना दे बारे कोई रा कडिए ताके नवी पनीरी नू इस तो सेद मिल सके निशाना नवी पनीरी है ताके उननो अपने विरसे विरासत अपनी बोली अपने इतिहास उस नल जोड़िया जा सके इस कारज विच बहुत वड़ा कम है जिस विच आप दा सहयोग हदों वद चाहीदा है अज जिस असी एक इशू नो बहुत छोटा जया भी है पर बहुत वड़ा भी है जिस तरीके देना लिक किहा जानता है सत सईया के दोहरे अरनाविक के तीर देखन में छोटन लगे घाव करे गंभीर इना निके निके नुक्तियां दे उत्ते जेना दा असर बड़ा डूंगा है जेड़ा आन वाले विरास्त ले बहुत डूंगी चाप छड़ जानता है एक लफज तो असी शिरुवात करांगे जेड़े साड़े बज़र्ग उस लफज नो आम वरतिया कर दे सन उस लफज नो बार बार दो राया कर दे सन असी उसनो पुल गए उस दा एक हिस्सा असी अपना लिया और उसनो उसी ले के तुर पे आम वरतिया जानता है सत्सरी अकाल हर थां एस्ते बाल हुंदा है पर जड़े साड़े बज़र्ग सन जड़े निस्चत तार दे उत्ते जणा दी सूज, जणा दे गुरू परति शर्दा जणा दा दृड़ता, जणा दा विश्वास, जणा दा परोसा, जणा दा सिदक उस दा कोई सानी नहीं सी उ कदिवी सत्सरी अकाल एकला नहीं सी केंदे उ लफज केंदे सन सत्सरी अकाल गुर्बर अकाल ए दो लफज वरते जांदे सन गुर्बर अकाल सब तो पहली वार गुर्नानक सहब ने वरते आसी जिस दा जिकर मक्केरी गोश्ट वे चांदा है सिक इतिहास सिक विर्से देविच ए दो लफज बड़े पीड़े संग और जेड़े साड़े बजर्ग संग एन अदा अर्थ समझ के एन अदा मतलब समझ के ओ ए दो लफज वर्तदे संग सत्सरी अकाल गुरबर अकाल जेकर सानुवी ए लफज समझ आ जाए और समझ कि ऐसी इस्तेमाल कर देए कोई अतकत्नी नहीं कि साड़ी तोर साड़ा रा उसुखैन हो जाएगा गुर्बर अकालदा लफजी अर्थ है गुरु है बराबर अकालदे गुरु है बराबर अकाल दे गुर्बर अकाल याने के गुर्बर मेसर एको जान जिड़ा गुर्बानी ने किया है फरक इतना ही है चेड़ी साड़े तो पहली जेनरेशन सी ओग गुरु और वही गुरु देविच कोई फरक नहीं सी समझ दी पर शायद जिस तरह अकबर अलाबादी ने किया है नई तहजीब से हुए इसकदर महजब के कटी उमर होटलों में मरे अस्पताल जाकर एजडी बोदिकता कई वार इस दा मारू असर ए होया के हुणता गुरूनु भी एडिट करना शुरू हो गया के गुरू दावी गुरूनु ए करना चाहिदा सी गुरूनु इस तरह बोलना चाहिदा सी गुरूनु ए लिखना चाहिदा सी गुरूनु इस तरह करना चाहिदा सी यानि के हुण असी दसांगे के असी उस तो सिखना नहीं बलकि गुरुन एड़िट असी करना है बस एही फर्क है इतिहास दे विच कई दफ़ा बहुत ही कमाल दे हवाले आंदे हन और हसवाद हुंदा है कोई जरूरी नहीं के इतिहासक तौरते बिलकुल सही तौरते उत्ते उकटना वापरी हुए पर उना दे असर ब्रदा डूंगा होता है जिमें एक साखी दे जिकर है साहिब सिरी गुरु गोविन सिंग्जी महराज कि दरे दर्या दे किनारे हन उना दे हत्तों एक पत्थर डिगा है और पाणी दे विच चला गया उना ने एक सिक नो पुछिया पाई ए पत्थर डुब गया केंदा जी एता कोई स्वाल ही नहीं है पारा सी डुब गया दूसरे नो पुछिया केंदा जी पत्थर दी फितरत है डुबेगा पाई देया सिंग जी नो पुछिया उना दा जवाब सी सत्गरू जीड़ा त्वाडे हत्थों डिगगा है और डुबेगा ही जे कर गुर्णानक साहब दे दर्शन करने हैं जे उना दे दीदार करने हैं जे उना नो समझना है ता पाई मर्दाना जी दी नजर तो देखना पेगा जे गुर्णानक साहब दे दीदार करने हैं ता फिर पाई नंदलाल जी दिया नजरा तो दीखना पेगा पाई नंदलाल जी जे डे इत्थों तक केंदे हैं कि मैं बर अबाद खाकम अजदरे दोस्त दुश्मनम सरजनत के हर जाईस्त आई हवा जदो मैं मर जावा ता उस वे ले मेरी मिटी नूँ मेरी स्वा नूँ मेरे यार्दे दर तो उड़ा के किदरे होर ना ले जाई नहीं ता फिर दुश्मन मेने मारंगे के इस दी ता मिटी भी था था उड़ दी फिर दी है अबर अबाद खाकम अस दरे दोस्त दुश्मनम सरजनत के हर जाईस्त के दी मिटी जगा जगा जान दी गुरू गोविन सिंग साहब ने पाई नंदलाल नो केहा सी जदों आलमगीर और अंगजेब दी नौकरी छड़के शैन शाह आलमगीर और अंगजेब दे बेटे बहादर शाह दा पी एकम टीचर सी और अंगजेब बर गे मतस्बी नो मी पाई नंदलाल जी नो अपने बेटे दा टीचर रख्या उस्ताद रख्या पर चदों उस दी दोकरी तों वक्ष हो के गुरु गोविन सिंग साहब दे दरबार वे चाए ता गुरु साहब ने पाई नंदलाल जी नो किया नंदलाल आओ मेरे नाल बैट जाओ ओ कहन लगे ए नहीं हो सकता और जिड़ा जवाब देता उनने ने किया एक गुरु गोविन सिंग लखा नंदलाल पैदा कर सकते हन पर लखा नंदलाल मिलके एक गुरु गोविन सिंग पैदा नहीं कर सकते सिर्फ नजर दी गल है साहब सिरी गुरु गोविन सिंग जी महराच ता हर गल उना दी वचित्तर है कोई जिन्दगी दा ऐसा पक नहीं जेड़ा उना दा बचित्र ना होए बलकि कोगल कही जा सकती है सुपन चरित्र चित्र बानक बने बचित्र पावन पवित्र मित्र आज मेरे आए है साहिब सिरी गुरु गोविन सिंग जी बाहराजता प्रकाश पावन प्रकाश दिवस अठारा जन्वरी नो पोह सुदी सत्मी है और जेड़ा सारे संसार विच मनाया जाना है असी भी उसनो मनाना है पर जेना ने दुबदा पाणवालिया ने उस विच भी काणजी को लणदी कोशिश कर देती उस पावन पवित्र गुरु गोविन सिंग साहब दे प्रकाश दिवस नो भी शक्की बनानदी कोशिश कर देती सानू परकाश दिवस दी सबनू वदाई दिन दिया नवे साल दे उत्ते सबनू वदाई दिन दिया सानू बहुत खुशी है के सिरी अकाल तक सहब दे जथेदार सिंग साब ग्यानी गुर्बचन सिंग जी साड़ी कोशिश है जी उसाड़े नाल लाइन दे उत्ते आ सकन और ओ आके आप जी नाल अपने विचार सान जी करनगे सिरी अकाल तक साहब जो साड़ी सर्वच स्थान है आपनो सनेहा दे सकन हेलो आनन्द हेलो सिंग साब वाईगरुजी का खालसा वाईगरुजी की पते असी आपने दर्शकानू गेट पजाबी दे अमरीका च वस्ते कैनेडा विच देख रहे सारे दर्शका और सुखतियान दे वेच सिंग साब जी आप जी दा स्वागत कर दे हां और ए जड़ा चैनल है जड़ा कौमी मसलियां ते सिखी दे मसलियां ते पंत्तक मसलियां दे उत्ते सिरी अकाल तक साब तो अगवाई लेंदा होया साथ संगत दी सेवा विच कारज रत है इस प्रोग्राम विच आप जीदा निगा स्वागत है और साहिब सिरी गुरु गोबिन सिंग जी महराज दे आ रहे परकाश दिवस और ए जड़ा नमा साल जड़ा चड़ा है कटो कट विदेश विच रेंदिया ना संगता देना आप दा की सनेहा है आप इस दे बारे की असीस देना चांदे हो सिंग साब ग्यानी गोरु बज़चन सिंग जी जथेदर सिरीयकाल तक साब दो आहे गुरु जी का क्ञाल साब आहे गुरु जी की फते आप जी दे चैनलराही समुच्चि सिक संगत नों जो देश व देश दे विच्चि जथे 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 वी है साहिव श्री गुरू गोविन सिंह साहिव जी दे प्रकाश पुर्व नू जो अठारा जनवरी नू पोसुदी सत्मी नू आ रहे है पोस्दियां बाहुत बाहुत बदाईयां सुमुच्टा सिक जगत अठारा जनवरी नू जो पोसुदी सत्मी है सेव शिरी गुरु गोविन सिंग साहिव जीदा परकाश पुर्व मना रहे है पंजा तक्ता दे उते पो सुदी सत्वी अठारा जनवरी नूही मनाया जा रहे है तक्ता हरी मंदर पटना साहिव विखे जिते दिल्ली सिख गुर्दवारा प्रबंद कमेटी दा प्रबंद है उत्छे वी अठारा जनवरी नूही पो सुदी सत्वी नूही मनाया जा रहे है इस करके समचे आल वर्डी संगत नूं दास दे वल्लों ए निमर्ता सेहित बेंती है कि समचे संगत एके दा स्बूत देंदे हुए श्री अकाल पर साहिव नो समर्पत हो के साहिव श्री गुरु गोविन सिंसेव जीदा प्रकाश पुर्वर केवल वो सुभी सत्मी अठारां जनवरी नो ही मना के गुरुनियां असीसां प्रावत करन वैसे ते कदो मी मनाया जा सकता पर किसे विशेश तरीक नो जिस तरह बेमुक्ता वाली गाल हो रही इस करके संगता नो बेंती है के केवला सपो सुभी सत्मी अठाना जर्मरी नो सहिव शिरी गुरु गोविन सिंसेव जीदा परकाश पुरु मनाया जाए क्योंके गुरु गोविन सिंसाहिव जी जिनना ने सरवंस कुरवान करके पंथ खालसा दी चरदी कला दे वास्ते सद्गुरु पातिशा ने सानू उपदेश बख्षिस कीता है जो कवियां दे बचना दे अनुसार पंथ वस्य मैं उज्जना मन चाओ के नेरा जो कवी अपनी विचार कहिंदे ने और सद्गुरु अपने पावन मुखार में दिविचो निकले शचिता ने पन क albums की गात सभ एकर पहचानगो असी समुचियां संक्ता ने विच्छ एका पैदा करने पंत दी चरदी इकला दे वास्ते शीह अकाल तक सहमनु समर्पत 화ो के शीह अकाल तक सहबलो हो है देश अन्देश ऩार irrigation संक्ताने छर्दा पामना सदकार सहत मुना के प्रशियां प्राव के करनी हैं सिंग साथ जी आप जी ता बहुत बहुत तनवाद इस एहम संदेश नो इतने स्पेश तरीके नाल आप जी ने सारे संसार विच पुचाया और गेट पिंजाबी दे रहीं इस सारे संसार तक पहुंचिया है सिंग साथ जी एक बड़ी आरे भी आपने किहा कि बेमुक्तादा सबूत दे रहे हन एपरंप लिखा क्यों पाया जानता है ओना दे जीवन काल विच वी ओना नो सारे या चीजां दा समना करना पया अज योना दे खाल से नों मी क्यों इस तरह दे फिर उसे ही समे विचों क्यों गुजरना पेंदा है एदा की कारण है समें समें सार कुछ ऐसे लोक हुंदे ने कोई ऐसी यां शक्तियां हुंदियां ने जो पंथ नों एक सूतर दे विच प्रोवे होए नहीं देखना चाहूं दे किसे न किसे मसले नों अगे लिया के कौम दे विच दूदा खड़ी करन वास्तियों अपने हमीशाई जतन कर दे रहें दे हन जिस्तना अज भी बहुत सारे ऐसे हीले कीज किते जा रहे हैं ने कदे किसी मसले नों लेके कदे किसे मसले नों लेके पंथ विच संगतां दे विच दूदा खड़ी कीती जा रही है बहुत सारे असी जिस्तरा अमर्त शुरोवर दे बारे विच अमर्त में बानी दे विच अमर्त बेले दे विच अमर्त दी शक्ती जो सद्गुरा ने सानु बक्षिस कीती इस नू लेके असी अनिका मुद्यां ते अपने आपनी विद्यादासी परसाद लोकां तक पुछाउन दे वास्ते लोका नूं को सिक कौम नूं विशेश करके संगता नू तुबदा विच पा रहे हैं मेरी बेर्टी है कि सानू इस तरह संगता दे विच दुबदा नी पैदा करनी चाहिए दी ये कोई कौम दा मसला है ते और कौम दे जिरे स्याने विद्वान ने बुद्धी जी भी ने ओ बैठके हाद कर सकते ने जी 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 सिंग साब जी मेरा सिर्फ एक अखीरला क्योंके मंदी विथा है कि जदो आप जी ने क्या बेमुक्ता दा सबूत दे के हर चीज बाणी बारे कर रहे हैं एक बाबा राम राए जी दा जिकर आंदा है कि एक लफ़ज बद्रन करके इतना तुछ होया पर एजड़े सिद्धे ही सपश्ट औरते नास्तक्ता दा सबूत दे रहे हन आप जी अजेवी कहरेयो एननों बेंती किती जाए कि एना दे उते किसे बेंती दा असर हो सकदा है या फिर जिस तरीके न पंथ खाल सा फैसले कर दा है उसे तरीके न ली दा निरना हो सकता है पहले तो एही हुंदाए भी अगले नों प्यार दे नाली समझाया जाए प्यार नाली लखीती जाए दूसरा कोई भी जुडा अपराला है ओ करन दी जुरूरत नाम पवे अगर जे कोई देर भी उस प्यार दी पाशा नों नहीं समझ दाये ते जो पंत करवायता ने उस पंत करवायता दे अमसार उस दे उते फिर कारवाई करनी जरूरी बन जान दी सिंग साब जी फिर असी कह सक देया के जिड़ा असी रोज पढ़ देया छोँड़ जी जी आप दा बहुत बहुत ऑनवाई सारी संगत्ष वलों असी सिरी अकाल तक साब सीरी हरमंद्र साब नत मस्थ फंदे हुए आप दा बहुत तनवाई कर दे हां के गुरु गोविन सिंग साफ दे परकाश दिवस दे आ हैं पोसुदी सत्मी बारे आपने जो पेगाम देता बहुत बहुत अन्वाद वाई गरुजी का खालसा वाई गरुजी की फत्र जी तो प्यारे दर्शको ए सिंग साथ दा पेगाम सी संदेश सी और असी बड़ पागी है जिना ने इस संदेश देता और हून एक समा है छोटे जे ब्रेक ता असी ब्रेक नमांगे पर नाल ही तुसी सानु काल करके दसना है ए जो दुबदा पाई जा रही है गुर्परवदी तारीख दे उत्ते पोसुदी सत्मी की है पोसुदी सत्मी किस तरह हून दी है इदे बारे असी आपनो थोड़ा जा संखे पिछ दसना गे औ एक छोटे जे ब्रेक दे बाद मुड़ा हासर हों दे है गेट पंजाबी दे दानश वर दर्शक सूजवां सरोते हैं दा ब्रेक दे बाद मुड़ने का स्वागत है सिंग साब सिर्यकाल तक साब दे जथिदार यानि गुर्बचन सिंग जी दे पेगाम उना दे सने है जो उना ने हाजर होके देता उस्ते बाद साड़ा फर्ज है कि जेड़ी पोसुदी सत्मी आ रही है ए पोसुदी सत्मी की चीज़ है इस दे बारे बहुत संखे पिछ सदारण जी चीज़ है ए जो सिस्टम है तरीक मकरर करन दा पोसुदी सत्मी दा जिस वे ले न्यू मून नमा चांद जिनू केंदे चड़ दा है उस तो बाद सत्मी दिन ओ सत्मी हुंदी है सुदी और बदी ए जो चांदी दिशा है कोई इदे विच किसे किसम दा कोई हिंदू सिक मुसल्मान या नास तक या हूर किसे इलाके दी इस दिशगाल नहीं गुगल दे विच्चों भी या हूर जिड़े साइंस दे केलेंडर सान उना ने भी ए मून केलेंडर चापे हन जिड़े असी आपनों दखाना चांद दे हैं इना केलंडर जिड़ा आपनों दिखाया जा रहा है इना विच पहला केलंडर जो है इस केलंडर जो आप देखोगे जनवरी महीने दे चंद्रमादी इस्थिती जो हालत है ओदसी गई है किस दिन की होएगा और जिड़ी न्यू मून दे बाद जड़ी सत्वें दिन दी जड़ी दशा है ए जो अज है अठारा तरीक नो शो हो रही है ए अजदा केलंडर है अजदा मून दा ए रोजदा बनदा है और इसनों हिसाब लगा के जो अज अकाश दी दिशा होएगी हजार साल पहले भी दशा एई होएगी सो जेकर पोसुधी सत्मी अगर किहा जाए पोसुधी सत्मी है ता उस दी तरीक मकरर नहीं किती जा सकती जिस तरह बड़ी हासो हीनी गल होएगी जेकर कोई कहे के गुड फ्राइडे दी असी तरीक मकरर कर दीए के दसो पाई एद की गुड फ्राइडे केड़ी तरीक नू आएगा एक बिलकुल हासो हीनी जी हालत हो जाएगी और मजाक ता विशा बनेगा पर लगदा है जिमें सिंग साहब ने इशारा कीता के ए साड़ी नास्तकता और साड़ी मूर्खता दी जड़ी बुद्धी मता है ए जड़ी आपनी मत दे उत्ते मानमत दे उत्ते परोसा करके असी ये स्यानब कीती के असी पोसुदी सत्मी भी मकरर करदांगे की मस्या की पुनिया इना दिनानों मकरर कीता जा सकता है की कोई मकरर कर सकता है कि साल दा पहला दिन सौमवार आएगा या केड़ा दिन आएगा जे ए नहीं हो सकता ता ए भी नहीं सी हो सकता अज भी जो पोसुदी सत्मी नो इस साल अठारा जनवरी नो जो हालत होएगी आकाश दी जदो गुरु साहब दा परकाश होया उस दिन मी स्थिती आकाश दी यही सी अज तो हजारा साल बाद भी यही होएगी जो ये पोसुदी सत्मी नहीं है उनों फिर पोसुदी सत्मी कहना एक मूरखता दीगल है इस विच्विच कोई स्यानत नहीं जो इस वारी पोसुदी सत्मी अठारा जन्वरीनों है और सिर्यकाल तक साहब दे आदेश दे, सपष्ट आदेश दे मताबक उसे दिन ही मनाई जानी चाही दी है हाँ वैसे किसे दिन भी मना लवे पर ए कैखे कि असी ए मकरर है फलाने दे किसे दे उसमे विचा के किसे होर चीज नो नज़ विच रखके करना E मनमक्ता और स्री अकाल तक फसापतों बे मक्ता कही जाएगी तुसी इस दे बारे आपने विचार सानु जरूर सांजे करो कि की सानु पोसुदी सत्मी पोसुदी सत्मी वाले दिन ही मनानी चाही दी है या कौम दे विच दुबदा पैदा करनी चाही दी है आप दे विचारां दी मतलाशी हलो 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 अलो जी। कुर्वेंडर सिक जी। जो नानक शाही केलेंडर है सिरी अकाल तक साहब वनो परवानत है उस दे मताबक ही मनाया जा रहा है और जिड़ा सही केलेंडर है बाकी इस दे बारे असी आपनो जरूर वेरवे सहत के अगर एदे बारे कलेंडर नो डिसकस करन लेई असी वक्रा समा लमांगे की हुनदा है किस तरह बनदा है केलेंडर के में बढ़ाया जानदा है ओ बिलकुल एक वक्रा विश है असी जरूर उसनो लमांगे पर आजसी के गुर्पुर्वदी तारीक, नानक शाही कैलेंडर, सिरी अकाल तक साथ तो परवानत और जेड़ा, कुद्रती कैलेंडर दे मताबक एही तरीक अठारा तरीक है, उस मताबक ही मनाया जाएगा, बहुत बहुत तानवा तोड़ा यह वाईगुर्जी का खाल साथ, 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 वाईगुर्जी का खाल बेंटी जाना तुहीं बहुत ही बदिया जड़े कोम दे ले गए उने उतासदें जानू एक बेंटी है कि जड़ा जड़ा आज जापां एक कलंडर वारे जहां गोर पर वारे तुहीं सचेद कीता है जी इहें तुहीं जे करपा करो एक होर मताजरा पहुंदे वेचे कोम दे वेचे बहुत हर टेम पे आगा परसने से कहला फोरी है वेचे वी उना पारकुर दोरे भी इसादा बी साब लेंट पार्ड़ा बी हुई और भी सबकुछ होया जी नेतने ने बानिया कें तुपरन तुझ ड़ा हो एक चेद बहुत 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 तन वादला एदा सिंग साब नो दुबारा तकलीफ देंडी लोड ने क्योंके पंथ परवानत सिख रहत मर्यादा दे विच सपश तार देते ओपंजो बाणिया नितनेम दिया मी ते अमरस संचार दिया ओ दोनों अंकत हन ओ कदी तुसी काओ गया सी खुद भी विचार कर सकते हैं उदेज कोई दिक्कत नहीं कोई दुबदा नहीं बलकि उसनों होर दुबारा मसले नों छेड के सी होर दुबदा ना पैदा करिये ओ बिल्कुल मकरर हन और उन अच कोई वादा काटा नहीं बहुत बहुत तानवात तोड़ा हलो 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 हाँ जी कौन बोल रहे जी हलो हाँ जी हाँ जी कौन बोल रहे जी तुसी लाइन ते हो मैं मंजीज सिंग बोल रहे हैं जी लापा साब हाँ जी मंजीज सिंग जी कि तुब बोल रहे हो मैं तुम न्यू यर्क तुब बोल रहे हैं जी मैं एक एकल करना चाहना है कि मैं जदेदार दे विचार सुने ने अपने अकाल्टिंस साथ जी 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 अलो हाँ जी हाँ जी तुसी लाइन ते ओदसो हाँ जी मैं विचार सुने ने जथेदार अपने अकाल से उसाफ दे है पर ए जड़े कलंडर बना अंदी का भी आप पर लोड भाई है पहला कलंडर बना सुने चल दाए हाँ बिलकुल मैं ता आप मेरे खाल दा मैं अपनो जवाब पहले भी दे चुपका ए तो अड़ा बिलकुल सही दुखता है के कलंडर जड़ा है ओ बनार दी लोड की किस तरह पह गई गई ए ता पहले दा चलिया बलकि ए जड़ा कलंडर है जड़ा सिस्टम है जड़ियां तर उसनु बिलकुल कुदरत दे उना नियमा मताबक उसनु देखके सोद के जड़ा फाइनल शेप इस वे ले जो देती गई है ओ बिलकुल जवे आप जीनु दस्या है के पोस दी सत्मी जड़ा फुल मून न्यू मून दे बाद सत्मे दिन होंदा है जवे मस्या कत्तक पुनिय है और पूरनमें वाले दिन होएगी कोई दी तरीक मुकरर्रन नहीं हो सकती अदी हो ना दे विचार नहीं हन और जो अकाल तक सहब दा होकम हैि अकाल तक सहब दा देश भर बहुत बहुत आन्यवत हलो हलो हाँ जी हाँ जी कौन बोल रहे हैं ? मैं डच्टर साझदेव बोल रहे हैं जी παरीस रही जोना तो हाँ जी ड़क्ट साब भाइग जी का खाल साब जी फटे हाँ जी डच्ट साब तुस् Turkish line ते ओ zmian जी हाँ जी मैं डाक्टर जिस्वां सिंस आज दे बोल गया है जी फीनिक्स आरी जोना तो हूँ जी डाक्ट साब दस्सो डाक्ट साब तुसी लाइन ते हो हाँ जी हाँ जी नामगा साब पेला दा बड़ा तो अड़ाई शुक्रिया अज बड़ी जएर बाद वड़े दर्शिन ह मैं दोबारा जी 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 तो अड़े विचार सुन वर्स से मेशा मन पीवर रंड़ है ते मैं सिर्फ आईदा जड़ा बुदा चल रहा है जी ओदे बारे सिर्फ एक जवांगा के जेकर हो सुके ता जड़े गुर्सिक में नामिक्शाहिक लंडर पेला इजाद कितना से इस प्रवार है के जा है नो सारे नो गरस लिता जा रहे कि दा की डेसे सीगा को कि कि तुल क्यों तक मैंनो समझाओं धी जी ओना दा ए ब्रिश्टिकोंड शीगा के सारी चीजा जड़ी हैं ओ नानेख शाहिक लंडर लेनाल खिट बैठ रहे हैं वेरई आपने आपने पाई सब्सक्राइब बहुत बहुत शुक्रिया तो अड़ा बाकी जिवे पहले दस्या है कि कलंडर दे उत्ते आ जसी विचार नहीं करें कलंडर बारे असी आप जिनों नहीं जानकारी दे रहे असी ता कलगी तर पाथ शादा प्रकाश दे वसा रहे है उदी वदाई देन उस दे वदाई लेंड ले और उकेडी तरीक नू है उस दे बारे कहरे हैं कि जिवे आप डाक्ट साब भी कहरे हो कि ओ डेट मकरर है सो जे ड पुर्पुर्व दे तारीख दे उते जड़ी दुबदा पाई जा रही है उधे पारे तुसी अपने ज़रूर विचार देओ ते एक समा छोड़े जे ब्रेक था गेट पंजाबी दे दानश्वर दर्शका अधे सूजवां सरोते आदा ब्रेक थे बाद बुड़निगा स्वागत है साहिब सिर्गरू गोविन सिंग्जी माराज दे पावन परकाश दे वस पोसुदी सत्वी जो अठारा जन्वरी नो आ रहे है उस दे बारे आप जी नाल विचार सांजे कर रहे हैं जिस वे ले साहिब सिर्गरू गोविन सिंग्जी माराज दा परकाश होया सी उस वे ले पीर पीखन शाने पूरू बलसजदा कीगता सी और जदो ओना दे साथिया ने पुछिया सी के एक ही आज जसी तुसी पच्छम दी बजाए पूरू बलसजदा कर रहे हो ता ओना ने जवाब देता सी के मैनो खुदा दा नूर उदर पर गट होया नजरांदा है पटना साथिया उगलिया उत्थो जारी होए हुकम ना में ओ गुरू साथ दे आदेश उना दे बाल कौत तक उना दी ओ बनियाद उना दा सफर गंगा दे किनारे तो गुदावरी तक दा सफर इस अड़ा विर्सा है पर असी उस तो कुछ हासल कर सकीए ना के असी जेना दी निरर्थक जी बहस के गुरू साथ दा परकाश केड़ी तरीक नो बनाना है उस बहस इच पह जाईए जिवें गुर्णानक साथ दा परकाश कदो हुए है वैसाख नो है या कत्तक नो है इस बहस दी बजाए कि ये चंगा नहीं होएगा कि गुर्णानक साथ ने किया की है उनने सनिया की देता है उनने पेगाम की देता है उनने कीता की है इस दे बारे विचार करिए गुरु गोविन सिंग साहब ने केड़ा सनिया देता सी उस स्थान तो उत्थे केड़े का उतक सन उन दा मकसद की सी उस दे बारे ऐसी विचार कर गे उना दी बाणी उना दी बाणी बारे सो ना के इस निगूनी जी बैस दे विच पैदे ये तो ट्वाडे विचार साडली बहुत कीम्ती हम पर सार्थक तार्दे उत्ते गुरू गोबिन सिंग साहब नो शर्दा दे फुल दिनदे ऊयां उना दे लियी समरपत हुई और ट्वाडे विचार थेलो जी वाई खाल्सा वाई फत्य जी वाई गुरू जी की फते जी कौन बोल रहे है जी हाँ जी हाँ जी पसीन साफ की हाल है तो अड़ा ठीक है हाँ जी मैं इसकर के तो डिकल्स का रीफून कीता है कि वो जड़ा वो तेरा तरीक नों खतम हो जाना है जी हाँ जी पौधी सत्वी फ़ पौधा नाल किस्ता आगया वेच का तुसी इदा कर लो इस तरह है गया कोई वी केलंडर जड़े ने चुक के देख लो वदी और सुधी दे मताबक पौध सुधी सत्मी ओठारा तरीक दिखेगी है ओ तुसी किसे वी केलंडर जड़े माहर है उना नलवी गाल करोगे ओ देख लोगे ओपौध सुधी सत्मी बोल रहे जी पहली गलता मैं तरह मैं सर्फ एक में लेना था दा फौन ना कट्यों गाल सुन डेम रिप्लेइब दस्व जी जरूर अजी एक पहली गलता मैं तरह पूचम चानला वे जिरूं तुसी कह रहे हैं खोद भी अपनी बहस नहीं की प्रोग्राम के रे देन नू मन ना जरूरी है भी प्रोग्राम मीं क्यों लेकर आए परानों मना जरूरी है बिलकुल भी ठीक है एई ही है हो ते कोई स्वाल नहीं चोटा एक होड़ा है यहां ची दस्वाल है अभी चोड़ा क्लेंडर पांच चैसे दार ने लागु किता हो बे जी वह मननन जोगा जा साब दी मोर्थले जड़ा जारी होया है पहला तो ही मनन योग है और जड़ा के मवजूद है दूसरा रह गया कि जदो बैस है ही नहीं तब फिर बैस जिस चीज दी है ही नहीं कि जड़ा कुद्रत दे नियमा मताबक जड़ी देट मकरर है जे मनलो गुड फ्राइडे ते गु ही मनाई जानी है जे संकरांद जेडी संकरांद वाले देन जड़ा जड़ी जिक्तराशी चू दूजी जानदा है जे उस दिन सत्मी नो मनाएे कोई दुबदा नहीं पर यह कवे कρεί कि नहीं किसे हो और देनू है असे पोस इसनिए सत्मी कह diabetic फिर दुबदा होंदी है इसलिए कह रहे हैं कि इस ते कोई दुबदा नहीं होनी चाहे दिये बहुत बहुत तनवा तो लो रो थेलो सेस्रीकाल जी कांट बोल रहे जी शीरी हरमंदर साब तो सिंग साब नो लेक के आए गानी जी नो उना ने शुरू दे विचे इना अच्छा सारा कुछ सानो एक्स्प्लेइन कार देता है तुसी भी करी जा रहे हो के केलेंटर देवारे आपको फेर किसे दिन मुद्दा लेके आवागे फेर भी लोग की उसे वारी गाल करी जा रहे है जो मुद्दा होने चाल रहे है उसनों गोई गाली नहीं करना चा रहे है तो सिस पर्ष्ट कई जा रहे हो गला तो सिसी कंप्यूटर ते भी मेरी बेटी में जाके देख यह है जो और जाए किरें मेरे हस्बन यू निट थीख है ठीके बहुत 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 तामवान शुक्रियार दो अथ थाक्यों हेलो हेलो हाँ जी जहेदार पुपंदर सिंह बोर रहा हैं जी हाँ जी संथ साथ जी सक्ष sounds स्थ स्थी काल पुपंदर सिंग जी हाँ भी जी मैं बहुत ही असी खूशन सी बाया कrit तुस्ही जैव विशा लाकर आए हो अपने चैनल ते तंतान साथ श्री गुरू गुबेंज सेंग जी वाराज नो अग्याद कर रहे हैं जी मैं तो अडिमादे में संदेश देना जोना है कि आपां गुरू जी दी जिना से किसा आजा जो गुरू जी ने सिर्जिया सादे वारते जो सोड़ा सो निडिने में दो खाल से साजना कीतिया जी थानू समू सिखानू ओना जी शार जावया निया शेहिदिया ओना दे वल्लों पाय गये सिखी दे इनने बुलांद जेडे साथे चंडे ने उनना उच्छा चोकत देवे शानू सारी कौम नू आपने गुरू दे लड़ लगना जाएदा जी आपने गु जी ऑदर खत्रजी थानू साथे चार पुछाई नू साथा बश्याटं के चार मुए यह दो जीवत कही हिजर तो आज णान नू जेकस देड़ा मना जाएदा मैं आभनेक रसे कौम मादा कारना जाएदा पूरी समुची काम वे सनया देना जोना है तो मेरा सनया मैं समय दाएं कि बहुत इचंगे स्रीके ना जड़ी है मेरी अपावनावने तुस्यों लोकां दा जरूर पचा होगा जी ठीक है पहुंच गही है जी बहुत बहुत तानुवात तोड़ना हेलो हेलो तुसी टेलीफोन दी लाइन अपने टीवी दी आवाज बंद करोगे ताकि तोड़स ने आए हेलो हेलो हां जी कौन बोल रहे हैं जी वाईकाल साब गवादार जी मेरनों राणा सेंग है गाजी मैं बिनी प्रक नेड़ात बोल जी वाईकुर जी की फत्य हां चांद चाड़ना शुरू हो गया चाहे वो खातम भी हो जावे तो ओ सुधी सत्मी केहा जाना ठीक है ठीक है जी बड़ी-बड़ी मेरबानी स्पष्टी करन देन ली और लगदा असी कुन नमाद चांद चांद चना आका ही छड़ना है बहुत बहुत तनवाद हलो हलो हनस्टी कौन बोल रहे जी हां जी कित हो हां जी केलिफोरिया तो जी हजी दस हो जैसेश जी पाइस अब गल कर रहे हैं जी गुर्चर जी सिंग लांबा तुसी मेरना कल कर रहे हो हाँ जी मैं ही कहना सी भी सारे सिक्ष कॉमनुए संदेश देना सी भी सारे जिस्थां बाकी तर माने उनों तो कुछ उसी लेसन लेए वह अना दे प्रफिट जो कह देने जी ओजा खट्सी लेशिश उसी लेशित बार रायों सिक्ष लागा राज करेगा खाल्सा 마지막 तो साका 이제 बैसा कथा इससै भाहत ड्यालत DOG also ढाया होना कम आरी हों旋 असफानुदाव और ऑचक अग्टमस्तक होना चाहिए और उनुदाव करना चाहिए बजाए के वाद वी वाद विच सारा समागो आदेए आओ असेवी बबाजी देए अ कहे हुकम अनुसार चलिए तो सारे अपनी पंथ्वे चर्थियों के लाँ विच चाहिए जी बहुत बहुत तानवाद और ना के वल सिंग साथ दा संदेश है बलकि जवें द से है कि पंजा तखसा है बाँ जड़े साड़े पांच तखत है पंजा तखता दे उते साहिब सीरी गुरु गोबिन सिंग साहब माराज़दा परकाश दिवस अठाना जन्वरी दा पोसुदी सत्मीद है तो डे सने लिए बहुत बहुत तानवाद समा है छोटे जे ब्रेकता ओदे बाद मुठाज़ वाइगुरु जी की फते गेट लाइब विद विचार सांजे कर ली बेखो गेट लाइब विद सुखवण टडड़ा हार वीरवार अति शुकरवार राती साड़े आठ वजे सिर्फ गेट मिजाब वी दे ब्रेकते बाद मुठाज़ रहां साहप सेरी गुरु गोबिन सिंच जी महराच ता पावन परकाश दिवस जो पोसदी सत्मीन वारे है गुरु गोबिन सिंच साहब ने सारी इनसानियत ले सारी मानवता ले जो सनेहा दिता उनाने जो कारज गीते ए गुरपुरव कुर्बाणी तिन्ना गुर्सिक्खा पाए पगत गुर्पुर्ब करन दे पाओ पावनी देनाल गुरु साहब दे उना महान दातानो उना महान दातानो उस विरसे नो चेते कर देया जी असी उस चो कुछ किनका भी ले सकीए तब फिर ताए गुर्पर मनाया सार्थक है लोका ने इस ता फाइदा उठा लिया इस ता लाहा ले लिया और जेना ने लाहा ले उँ इतिहास ते विच नगीनिया दी तरह अंकत हो गे साधी जिन्दगी दे विच साहिबान दा परकाश दिवस आ रहा है असी उस तो कुछ अंच हासल करिये और जिवे पंच ताखस साहिबान दे उत्ते और सही के लेंडर दे मताबग जो के पोसुदी सत्मी पोसुदी सत्मी नो ही है अगर ओ उस दिन मनाया जान दा जिड़ा आदेश है अगर उसनी लाग़ करिए ताँ असी सार थक कह सक दे हैं सो तुईडे विचार सानू चाहिदे हैं के गुर्फूर ऑब किस तरीके नाल मनाना चाहिदा है इस दे बारे जरूर सानू काल कर के दसो हेलो हेलो हां जी वाईगुर जी की फते कौन बोल रहे है भाई साथ? हाँ जी सुखदेव सिंग कैलिफोर्निया भाई जी हाँ जी सुखदेव सिंग जी जी आनो दसो बहुत बहुत मेरे बाई लामवा साथ पहले गलता है काफी चरबाद आप जी के तर्शन होए है जी के भाई की जिदा है एक मुदा दाकार लाम पार एक स्लिकल्ड़ केट जारा है कि पार चैनलता है तो के लोकी मुदा समें जी बोलोग जंवाजरा नो है वो कन नहीं किता जा रहा है जी आ सारी समर्पनें इस इस दिना सहमत होना चाहिए जड़ो सादे सार्ब कुछ अदालत दे जसे दा साहब ने एक शुपष्ट औरते गल कही है पस एक पस्या सारे कहने है कि आसी सेख ज़रे हैं अकाल तक साहब नो समर्पता जी पर जो चाहिए जी जी बहुत चंगी गल होगे सारे ही राव के अपना पोसुझी सत्मी नो ही मनाया जाए बाकि जिसना गया के पामेंचे के मर्जी जिनर के पिछे मिना साथ है कोई जरूरी नहीं हाँ जारे यह एस चीजनों एक कईया संस्थाओं वालों जा कुछ अखोती लोका जी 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 बहुत बहुत तनिवा स्थाओं तो अड़ा बाकि जीवें तुसी भी दस्या है गया है जे इस तरीक के दिना आले सिलसला जारी रहे तो जिवे फिर बंद को भी दे पते लाई जाओ विच्चों कुछ भी नहीं बचेगा हेलो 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 है ह亂 जी कौन बोल रहे जी किठसर बोल जी हाँ हाँ जी होखम करो दसौब होखनी कि आई घुठक्रव हाँ जी तानू आ टीवी दे आवाज बंद कर दियो हाँ चलो बेंटी कर लो अजी बेंटी है अच्छी ना मतों दस्क्निय तो आए थे अच्छी देख दे रहे हैं अच्छी दिल्ली गुर्दारा साथ मंगला साथ हूं कथा सुन देशी जी हाँ जी हाँ जी कफा सोन देख लिए थे अच्छी वह कफा सोन दे ना बहुत वह ज्यान पराफ्ट थे जी तुस्वी कोई ने अपने चैनल दे उते होजे टेम रखो के जड़ी कि वजी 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 गुरूर है जी कफा वादसन कफा सनाया का नू ठीक है ठीक है बिलकुल जड़ियें ए चीज नहीं होनी चाहिए दी तो आड़े विचार बड़े चंगे है और साड़ी कोशिश होएगी कि जड़ी वी चीज साड़े अद्यातम ली आत्म कलेई या वैसे वी अगर किसी वी पक्छों आसी दे सकी है उदेले यसी ज़रूर कोश के management तक तो अदा सनिया पहुंच लेक्ट बाथ तनुबाद लूँ अधी तेंक यू हेलो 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 एलो हेलो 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 सस्टिकाल जी स्टिकाल कौन बोल रहे हैं जी मैं बरेंदर पोयल से क्रामेटर दो बोला जी वीर जी हाँ जी मैं एहे पर लंदा बिलाई देनी चाहना सारी से कौमनों गुरू करानों मैं अपील करदां जी अटालता है भी साब न मनाओ और कोई न मनाओ थेंकि वेरी मैच बहुत बहुत तानुबाद करदां ये थोड़ी जी हेलो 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 हाँ जी हलो सास्षीकाल जी सास्षीकाल कौन बोल रहे जी अजी पैंट जी अमर्जीत कौर वनों सुने हाट वनों दे रही है यो कहना चांदे रहे हैं ती कित्थों पैंट जी अमर्जीत कौर कित्थों बोल रहे जी कित्थों केड़ी ज तो अजी जो बेंती करना जानने आपकी सारे शिक्ष जगत नूब टी जो काल तक पंजा तक तांतो जो नहीं पता थे तुसी प्रीज लेके आओ क्योंकि जड़े सिकारा में चानने या ते गुर्प छोटे जए एक वेन्यू विच मना लेने या बाकी तर मानू साधे तर अबारे कुछ नहीं पता थे वर्ड विच साधे नल बहुत डिस्क्रिमिनेशन हो रही है ठीक जब इसनाल ते ए मुद्धा लेके आए जावें ते किस तो आपने एक तरमदा पर चार करिये क्यों नहीं इसी ऐस तरह कर दे जिस तरह के बस टॉप से जाके यह जोर तरीक का लगए जाए म्यूजियम से विच सिक तरमदी हिस्ट्री सारी दसी जावे ताक्के ए सारे वर्ड मूं पता लगए पैसी है कौना जैए उननुकाओ पी एसी सिक जाथ हो कैंठे है जो अधिस बुकोड़े शिख चीज की स्थ सिक populaire ने ओando काने ए आपने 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 आपनों भी समझना पहेगा एक जापते दे विच एक डिसिप्लन दे विच सानु आपने आपनों भी पहले दसना पहेगा सानु आपने आपनों भी समझना पहेगा एक जापते दे विच एक डिसिप्लन दे विच सानु आपने आपनों लेणा पहेगा गुरू साहब ने बुद्धी मान पैदा कीते बुद्धी जीवी नहीं पैदा कीते पाउर साब क्या करदे सान बुद्धी जीवी ओ हन जेना दी जीव का बुद्धी दे सारे चले या जेना दी बुद्धी विजी बैजन असी उस पासे ना तुरिये असी बुद्धी मान बढ़न दी कोशिश करिये बुद्धी जीवी ना बढ़िये तो वड़ा मसला बहुत मसले हन एक नहीं मसले मू उबारे खड़े हन एक नवा मसला जड़ा सी तवा डेनाल छेती विचारांगे ओ है मलेशिया देवेचे कह दिता गया कोट वलों अदालत वलों के कोई गैर मसलम अल्ला लफज इस्तेबाल नहीं कर सकता गुरू गरंच सहब देवेच बानी देवेच कई थामादे उते अल्ला राम मोहन क्रिशन सारे लफज वरते गए हन एजड़ा नमाएक हमला है इस तरह देजड़े गंबीर हन असी ओना नो चढ़के एब। कहले आ जाए एक कुते दी बरती हुनदी है एक शेर दी हुनदी है जे उसनु सोटी वजज़े उस सोटी नो चाक मारदा है शेर दी बिरती हुंदी है जी उसनों जड़ी चीज बज़े जिस पासे ओ आई है उस पासे हमलावा हुंदा है असी समझिए के जड़े मसले हन उस ज्यादा गंबीर हन एना छोटिया छोटिया चीजा नों लेके सिर्यकाल तक साबते पंजा तखता दे उत्तों जड़ी चीज किती जा रही है उसनों भी असी मनननों तियार नहीं ए बहुत गंबीर साड़ी तोहीन है तोहीने रिसालत है बहुत बहुत तानवाद हलो हलो हाँ जी मैं लमा समना कल गर मैं बोल रहे हैं जी हाजर हां जी कौन बोल रहे हैं जी कौन बोल रहे हैं मैं हरमीद ब्रैट बोल रहे हैं जी हाँ जी ब्रैट सब दस्सों हुकम करो लमा साब तो तीवी ते आवास तो अटी ते नहीं है मेरी नहीं है मैं होना आवाज बदलन दा जे माहर नहीं हो या मैं ही बोल रहे है जी हाँ जा हाँ जी मैं पच्छना चाओना हाँ जी कि पर गुरु कोवें से जीटा जान जड़ाया वो वो शुदी सत्मी चुहाया सी जा कोछोड डिर्तिफास वो सुदी सत्मी सारे इतिहास दे विच एक चुदी जड़ी या वो पहला शुरू हो दिया जब भरी पहला शुरू हो हाँ जी वो तोरा तरीक नो ते मागी शुरू हो जेगा माग में नहीं आवा जबा ओना ने उस दश्वेश पिता कलगी तर पिता दे चरनाविच असी अपना नतमस तक हुंदें होया उननो शर्दांजली जड़ी है वो केवल दूज्या नो जड़ी समझाई अलय यारखा जोगी रह्मानी ने साहिब सिरी गुरू गोविंद सिंग साहब दी उस तद्वी जड़े लफज कहे ओ लफज दोरान नुचित करदा करतार की सौगंद है नानक की कसम है जितनी भी हो तारीफ गोविंद की वो कम है हर चंद मेरे हाथ में पुर्जोर कलम है सत्गुर के लिखूं वसफ कहा ताबे रकम है एक आँख से क्या बुलबुला कुल बहर को देखे सागर को या मजधार को या लहर को देखे गुरु गोविंद सिंग साहब दे जीवन दे किसे एक पक्षनू विखना जिड़ा बिजली दी रफटार्द वाले कोड़े ते सवार होना पहेगा बहुत बहुत तानवाद आपता इस प्रोग्राम विच शामल होन ली और अपने विचार देन ली जिड़े सानू सेद बक्ष देहन अगवाई देहन बहुत बहुत तानवाद एक और प्रोग्राम लेके हाजर हो आगे वाईगरु जी का खालसा बहुत बहुत बहुत